प्रश्न पाँच, एक दुकानदार एक जोड़ी जूते पर एक हज़ार दो सौ पचास रुपया मूल्य अंकित करके ग्राहक को खरीदने पर बीस प्रतिशत की छूट देता है। छूट देने के बाद भी दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है, तो जूते का क्रय मूल्य क्या है? तो प्रश्न पाँच में क्या क्या दिया हुआ है? अंकित मूल्य दिया हुआ है, तो लिखेंगे एक जोड़ी, एक जोड़ी जूते, एक जोड़ी जूते का अंकित मूल्य, का अंकित मूल्य बराबर कितना दिया हुआ है? तो एक जोड़ी जूते का अंकित मूल्य है एक हज़ार दो सौ पचास रुपया। एक जोड़ी जूते का अंकित मूल्य कितना है? एक हज़ार दो सौ पचास रुपया। और छूट कितना देता है, यानी बट्टा, छूट मतलब क्या हुआ? बट्टा। तो बट्टा प्रतिशत कितना है? बट्टा प्रतिशत बराबर दे रहा है बीस प्रतिशत, यानी एक जोड़ी जूते पर बीस प्रतिशत का बट्टा दे रहा है, यानी छूट दे रहा है। ठीक है, तो बट्टा प्रतिशत दिया हुआ है, अंकित मूल्य दिया हुआ है, तो हम इससे पहले विक्रय मूल्य निकाल लेंगे, यानी कितना में दुकानदार जो है उस जूते को बेचा है। ठीक है, बेचने का मूल्य कितना है बट्टा देने के बाद, तो लिखेंगे अतः विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, तो विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है? अंकित मूल्य, अंकित मूल्य माइनस बट्टा, माइनस बट्टा राशि। ठीक है, विक्रय मूल्य बराबर होता है अंकित मूल्य माइनस बट्टा राशि। तो अंकित मूल्य में से बट्टा राशि को घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा? विक्रय मूल्य, यानी कितना में बेचा, यानी कितना में दुकानदार जो है उस जूते को बेचा, उसी को विक्रय मूल्य कहेंगे। ठीक है, क्योंकि अंकित मूल्य पे तो बिकता नहीं है जूता ये सब, उस पर कुछ अंकित मूल्य कुछ रह, मतलब ज़्यादा रहता है, लेकिन मान लीजिए एक हज़ार दो सौ पचास रुपया, लेकिन एक हज़ार में बेचता है, ठीक है, तो वही बट्टा हो गया। तो एक हज़ार दो सौ पचास रुपया अंकित मूल्य है, बट्टा प्रतिशत है बीस प्रतिशत, यानी छूट मिल रहा है बीस प्रतिशत का। तो विक्रय मूल्य बराबर होता है अंकित मूल्य माइनस बट्टा राशि, यानी अंकित मूल्य में से जितना छूट दिया जा रहा है उसको घटा देंगे तो विक्रय मूल्य निकल जाएगा। तो लिख लेंगे बराबर अंकित मूल्य कितना है एक हज़ार दो सौ पचास, एक हज़ार दो सौ पचास, तो एक हज़ार दो सौ पचास में से एक हज़ार दो सौ पचास का बीस प्रतिशत को घटा देंगे तो विक्रय मूल्य बराबर हो जाएगा अंकित मूल्य माइनस बट्टा राशि, यानी अंकित मूल्य कितना है एक हज़ार दो सौ पचास, और बट्टा राशि कैसे निकलेगा, यहाँ तो बट्टा प्रतिशत दिया हुआ है, तो बट्टा राशि निकालने के लिए क्या करेंगे, एक हज़ार दो सौ पचास का बीस प्रतिशत, तो बट्टा जो है हमेशा अंकित मूल्य पे दिया जाता है, यानी एक हज़ार दो सौ पचास का बीस प्रतिशत, तो बट्टा कितना है बीस प्रतिशत, यानी जितना अंकित मूल्य है उसका बीस प्रतिशत, तो एक हज़ार दो सौ पचास है अंकित मूल्य, तो एक हज़ार दो सौ पचास का बीस प्रतिशत जितना होगा उसको अंकित मूल्य में से घटा देंगे, तो अंकित मूल्य कितना है एक हज़ार दो सौ पचास, तो अंकित मूल्य माइनस बट्टा राशि, तो अंकित मूल्य का बीस प्रतिशत करेंगे तो बट्टा राशि निकल जाएगा। तो लिखेंगे यहाँ पे एक हज़ार दो सौ पचास माइनस एक हज़ार दो सौ पचास का, का मतलब गुना होता है, तो गुना बीस बटा सौ कर देंगे, प्रतिशत हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, बटा में, बटा में सौ आ जाएगा। तो इसको गुना कर लेते हैं, तो एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा, और का मतलब गुना होता है तो गुना कर देंगे तो एक हज़ार दो सौ पचास गुना बीस बटा सौ, यानी कितना आ गया बराबर एक हज़ार दो सौ पचास माइनस, अब एक सौ पच्चीस गुना दो, सभी शून्य यहाँ पे कट चुका है, तो एक सौ पच्चीस को दो से गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच दूना दस, दो दूना चार एक पाँच, यानी दो गुना एक दो, दो सौ पचास। देखिए एक सौ पच्चीस को दो से गुना करने पे कितना आ गया दो सौ पचास, यानी उसको बट्टा कितना दिया जा रहा है, बट्टा राशि कितना है दो सौ पचास रुपया, यानी उसको उस जूते में दो सौ पचास रुपया का छूट दिया जा रहा है। ठीक है, दो सौ पचास रुपया का छूट दिया जा रहा है।
तो एक हज़ार दो सौ पचास में से दो सौ पचास घटाएंगे तो एक हज़ार आ जाएगा, यानी विक्रय मूल्य कितना हो गया, एक हज़ार रुपया। तो हम विक्रय मूल्य निकाल रहे थे, देखिए विक्रय मूल्य हम निकाल रहे थे तो अंकित मूल्य में से बट्टा राशि को घटा दिए हैं तो बट्टा राशि आ गया दो सौ पचास रुपया और एक हज़ार दो सौ पचास है अंकित मूल्य, तो एक हज़ार दो सौ पचास में से दो सौ पचास को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, विक्रय मूल्य, यानी एक हज़ार में जूता जो है बिकेगा। ठीक है, यानी बिक्री मूल्य, बेचने वाला मूल्य कितना है एक हज़ार, लेकिन उस पर अंकित मूल्य है एक हज़ार दो सौ पचास। तो छूट दे करके बीस प्रतिशत छूट दे करके उसको कितना में बेचेगा दुकानदार, कितना में बेचेगा, एक हज़ार रुपया में। ठीक है, तो विक्रय मूल्य देखिए आ चुका है। अब कह रहा है कि बीस प्रतिशत की छूट देने के बाद भी दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है, यानी लाभ कितना हो रहा है, तो देखिए लिखेंगे लाभ, लाभ बराबर कितना कह रहा है, पच्चीस प्रतिशत। तो देखिए लाभ प्रतिशत हमें दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, लाभ प्रतिशत। तो लाभ प्रतिशत बराबर पच्चीस प्रतिशत, यानी दो सौ पचास रुपया कम करने के बाद भी उसको पच्चीस प्रतिशत लाभ हो रहा है, यानी बीस प्रतिशत बट्टा देने के बाद भी उसको पच्चीस प्रतिशत लाभ हो रहा है दुकानदार को। तो देखिए लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, विक्रय मूल्य हम निकाल लिए एक हज़ार रुपया, क्या निकाले हैं अभी, विक्रय मूल्य निकाले हैं कितना, तो विक्रय मूल्य हम निकाल लिए एक हज़ार रुपया और लाभ प्रतिशत दिया हुआ है। तो अब क्या पूछ रहा है कि जूते का क्रय मूल्य क्या है, तो देखिए लिखेंगे अतः क्रय मूल्य, अतः जूते का, जूते का क्रय मूल्य। अब देखिए लाभ प्रतिशत दिया हुआ है और विक्रय मूल्य दिया हुआ है, तो क्रय मूल्य का सूत्र क्या होता है, जब विक्रय मूल्य और लाभ प्रतिशत दिया हो तो क्रय मूल्य का सूत्र होता है सौ बटा क्या होता है, सौ बटा सौ प्लस लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य, गुना विक्रय मूल्य।
तो क्रय मूल्य का सूत्र क्या होता है? जब लाभ लाभ प्रतिशत और विक्रय मूल्य दिया हो तो सौ बटा सौ प्लस लाभ प्रतिशत गुना विक्रय मूल्य, ये सूत्र होता है क्रय मूल्य निकालने का। ठीक है, तो अब इस पे बैठा लेंगे तो हो जाएगा सौ बटा सौ बटा सौ जोड़ सौ बटा सौ जोड़ लाभ प्रतिशत कितना है? पच्चीस प्रतिशत, तो यहाँ पच्चीस लिख देंगे गुना विक्रय मूल्य। देखिए विक्रय मूल्य हम अभी निकाले थे एक हज़ार रुपया, तो इसको लिख देंगे यहाँ पे गुना एक हज़ार। विक्रय मूल्य कितना है? एक हज़ार है, तो इस तरह लिख लेंगे। अब सौ बटा सौ जोड़ पच्चीस क्या हो जाएगा? एक सौ पच्चीस गुना एक हज़ार, तो एक सौ पच्चीस अठी, एक सौ पच्चीस अठी होता है एक हज़ार, यानी एक सौ पच्चीस से एक हज़ार को आठ बार में काट लेंगे, क्योंकि एक हज़ार को एक सौ पच्चीस से भाग देने पे क्या आता है? आठ आता है। तो कितना आ गया? आठ गुना सौ यानी आठ सौ रुपया। कितना आ गया? आठ सौ रुपया। तो हम क्या निकाल रहे थे? जूते का क्रय मूल्य। देखिए जूते का क्रय मूल्य निकाल रहे थे, जो पूछ रहा है प्रश्न में कि जूते का क्रय मूल्य क्या है, तो इसका उत्तर आ चुका है। जूते का क्रय मूल्य क्या है? आठ सौ रुपया। देखिए इसका उत्तर आ गया है आठ सौ रुपया। प्रश्न पाँच हम इस तरह से हल करेंगे।